हेलो गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे होप करते सब लोग ठीक हो गए थे। सुबह के बजे साढ़े आठ और कल रात मैंने फ्रिज को बंद किया था क्योंकि इसमें बर्फ़ बहुत ज़्यादा जम गया था, तो उसको पिघलने में पूरी रात लगी थी। तो जो पिघल गया था उसको मैंने निकाल दिया। क्या होता है ना, फ्रिज हमें बंद करना चाहिए वरना बहुत ही ज़्यादा बर्फ़ जम जाता है तो वो अच्छे से काम नहीं करता। तो बस अभी मुझे किचन को साफ़ करना था और मेरा बेबी वो मेरे आसपास घूम रहा था, तो बस उसकी जो चेयर थी, जो क्या बोलते हैं साइकिल चेयर, वही मैं लेकर आई और बस इसमें मैंने उनको बैठा दिया क्योंकि वो मेरे पीछे पीछे घूम घूम रहा था। तो बस साइकिल में बैठकर मेरे आसपास घूमता रहे और मुझे पता रहे कि हाँ वो अच्छे से खेल रहा है ऐसे वैसे बस। और फिर उसके जो टॉयज़ थे वो यहाँ वहाँ सब जगह पर फैले हुए पड़े थे, तो बस मैंने सारे टॉयज़ एक थैली में ली और अच्छे से पैक कर कर रख दी। और फिर भी वो मेरे पास पास आ रहा था तो बस उसको मैं साइड में कर रही थी और वो सारा सामान यहाँ से वहाँ कर रहा था क्योंकि अभी वो चलने लगा है इसीलिए। और जो कुछ सामान था मुझे बाहर रखना था वो सारा मैंने एक साइड रख दिया और वो कॉर्नर मैं अच्छे से साफ़ कर दिया। और कुछ कपड़े थे उसको मुझे फोल्ड कर कर रखना था क्योंकि क्या होता है उसकी चड्डियाँ होती है वही मुझे साफ़ कर कर रखनी होती है, वरना वो चड्डियाँ हम दोबारा नहीं पहना सकते। अभी वो पीपी <laughs> ऐसे ही अंदर कर जाता है। मैं डायपर ज़्यादा देर तक नहीं पहन, डायपर ओनली रात को ही पहनाती हूँ। और बस वो फिर से यहाँ आ गया और उनकी जो शर्ट थी उसको लेकर वो वहाँ वहाँ घूम रहा था, तो बस वो लेकर वो बाहर चला गया। तो बस मैं वैसे उसको संभालती हूँ, काम करती हूँ। और जो कैमरे के पीछे होते हैं वो मेरी सास होती है, वो कैमरा पकड़ती है। और अब मुझे किचन में साफ़ करना था। काफ़ी दिनों के बाद अब मैंने सफाई वाला वीडियो स्टार्ट किया है क्लीनिंग का। तो सो आप मुझे ढेर सारा प्यार और सपोर्ट करिएगा। और ये मेरा मॉर्निंग रूटीन है, मॉर्निंग का जो वर्क होता है और मेरा स्मॉल किचन है, उस स्मॉल किचन को मेंटेन करना, उसको साफ़ सफाई करना और उसको संभालना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। वरना यहाँ बहुत ही बड़ा घर होता है तो उसको क्या होता है कि काफ़ी ज़्यादा स्पेस भी होती है और हम सामान अच्छी तरह से रख सकते हैं, मेंटेन भी कर सकते हैं। और किचन और साथ में पास होता है तो वो बहुत ही ज़्यादा गंदा हो जाता है, वो बर्तन क्या होता है वो चिकनापन आ जाता है। तो बस वही मैं साफ़ करी। और घर में काफ़ी ज़्यादा उंदर भी आ गए थे, चूहे, तो हम गुजराती में उंदर बोलते, तो चूहे आ गए थे। तो उनकी जो क्या बोलती है पॉटी बॉटी ये सब किया होता है तो उसको मुझे साफ़ करना था। कि घर में छोटा बच्चा है, कुछ भी होता है वो बस ऐसे मुंह में रख देता है, तो बस मैं इसकी वजह से सारी साफ़ सफाई कर रही हूँ। तो बस यहाँ पर मैंने सारे बर्तन को अच्छे से लगा दिए और अब मुझे आगे की भी सफाई करनी है। क्या होता है ना, काफ़ी दिनों बाद अब मैंने सफाई पर ध्यान दिया है और सफाई पर ध्यान दिया तो इतना ज़्यादा ख़राब हो चुका है। तो आप देख सकते हो यहाँ पर इतनी ज़्यादा गंदगी हो चुकी है। तो बस अब मैं बर्तन को अच्छे से लगा दिया। अब ये फिर मेरे पीछे पीछे आ रहा था, उसको फिर मैंने पास में रखा और फ्रिज पर अच्छे से सफाई हो गई। तो बस मैंने ये जो सामान फ्रिज पर था उसको अच्छे से रख दिया। तो आप देख सकते हो <clears throat> कितना अच्छे तरह से मैंने साफ़ सफाई की और ये सारी <clears throat> क्या रकाबियाँ थी और उसको भी मुझे अच्छे से रखना था क्योंकि वहाँ से वहाँ वहाँ उधर से वहाँ सारी फील्ड गई थी। तो बस मैं उसको अच्छे से रख दी। और काफ़ी लोग मुझे कहते हैं कि आप क्लीनिंग की वीडियो नहीं बनाए, पर मैं कैसे क्लीनिंग की वीडियो बनाऊँ? जो मैं क्लीनिंग की वीडियो बनाने के लिए जाती हूँ तो कभी कभी मेरा वीडियो मोनेटाइजेशन नहीं होता, लिमिटेड हो जाता है। और अब एक छोटा बच्चा है, पार्लर है और अब मुझे खुद नहीं भी केयर करनी होती है और साथ में यूट्यूब पर लेकर बैठी हूँ तो यूट्यूब पर भी मुझे वीडियो कभी कभार अपलोड करनी, अभी तो मैं शॉर्ट वीडियो काफ़ी ज़्यादा अपलोड करती हूँ, तो प्लीज़ आप शॉर्ट वीडियो पर काफ़ी ज़्यादा फोकस करिए। शॉर्ट वीडियो में मैं क्लीनिंग की वीडियो भी अपलोड करती रहूँगी, वहाँ पर आप मुझे ढेर सारा प्यार और सपोर्ट करते रहिएगा। तो सो बस बातें बातें में मेरा सारा काम यहाँ पर हो गया और बस अभी मुझे नहाना धोना है, बच्चे को खिलाना भी है, तो बस ऐसे मैं साफ़ सफाई करती रही। और इन नॉनस्टिक की तवी थी उसको मैंने अच्छे से रख दी। क्या होता है ना, बहुत दिन हो गया था साफ़ सफाई किए, तो बस इतना कुछ अच्छा हुआ है। काफ़ी ज़्यादा घर में चिकनापन हो गया है। क्या है ना, एकदम स्मॉल घर है, बाद में विंडो भी नहीं है, तो जो हम सारा खाना बनाना जो इसमें चिकनापन उठता है वो सारा घर में फैल जाता है, इसकी वजह से बहुत ही ज़्यादा गंदगी हो जाती है। यहाँ पर देखो कितनी ज़्यादा गंदगी है, तो मैं दिखाती हूँ, तो आप देख सकते हो इतनी गंदगी है, तो उसको भी साफ़ करना ओ बाप रे मुझे लग गया था। क्या होना है, जब आपको टाइम मिले तो जितना हो सके उतना आप क्लीनिंग कर ही लो, वरना आप इतनी ज़्यादा क्लीनिंग एक साथ करेंगे तो आपको बहुत ही ज़्यादा हार्ड लगेगा। तो सो बस मैंने मेरे हिसाब से तो मैंने थोड़ी थोड़ी कर कर क्लीनिंग अभी स्टार्ट कर दी है। तो सो फाइनली अब मेरा जो बर्तन थे अच्छे से लग चुके हैं। तो चलिए फाइनली मैं आपको रिज़ल्ट दिखा देती हूँ। तो सो बस अब मैं मंदिर के बाहर की जगह है, जो छोटा मंदिर है हमारे माता रानी का, तो बस यहाँ पर मैंने अच्छे से साफ़ सफाई कर दी है और धूप दिया बत्ती की रख दी। और नीचे कोना है तो कोने पर वहाँ पर हमें आटे का डिब्बा रखते और साथ में तेल की जो क्या बोलते हैं बरनी वही रखती थी। और आप देख सकते हो सारा कचरा जो गंदगी थी नीचे गिर पड़ी थी, तो उसको सारा सामान हटाकर मुझे वो कोना साफ़ करना था और फिर मुझे वहाँ पर अच्छे से सफाई कर कर सारा सामान रखना था। तो अच्छे से मैंने उसको झाड़ू लगा दिया। अब मैं अच्छे से पोछा लगा कर साफ़ करूँगी। क्या पहले मैंने अच्छे से झाड़ू बाड़ू लगा कर अच्छे से साफ़ कर दिया और ये गैस बर्नर भी बहुत ही ज़्यादा गंदा हो चुका था तो उसको भी साफ़ करना है। अब मैं पानी लेकर आ गई हूँ, तो बस अच्छे से पोछा लगा कर साफ़ कर दूँगी। और फिर मैं जो मेरा सामान था उसको अच्छे से मेंटेन कर कर रखूँगी। क्या होता है ना, बेबी अब टेन मंथ का हो गया है तो अब मुझे थोड़ा टाइम मिलता है उसको सुला धुला कर मैं अब काम कर सकती हूँ। तो उसको मैंने और थोड़ी देर के लिए बाहर रखा है मेरे एक अंकल है उसके पास और मैं यहाँ पर सारा काम कर दूँगी, झाड़ू पोछा, वरना पानी में बहुत ही ज़्यादा खेलने लगता है, मुझे तो कुछ काम नहीं करने देता। तो बस उसकी वजह से सारा ऐसे वैसे होता रहता है, हमारा जो शेड्यूल होता है वही। तो बस कुछ इसी तरह से अपना काम चलता रहता है और आप सब लोग को प्यार और सपोर्ट मिलता रहेगा। तो मैं मानती हूँ कि मेरी यूट्यूब चैनल काफ़ी अच्छे से ग्रोथ भी करेगी और आप सबके प्यार की वजह से, आप सबकी दुआओं की वजह से मेरी चैनल काफ़ी अच्छी चलेगी। क्या होता है ना, मैं बस इतना ही मानती हूँ, आप सबकी दुआएँ हमारे साथ होगी तो हमें कुछ कुछ कि, कुछ भी किसी का कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता। आप सबकी दुआ होगी तो हम आराम से आगे बढ़ पाएंगे। तो बस मैं तो इतना ही चाहती हूँ कि आप सबकी दुआ होगी तो मैं आगे बढ़ जाऊँगी। तो सो बस अब मैं एक बर्नर को अच्छे से, तो यहाँ पर मैंने टाटा का जो बेकिंग सोडा आता है वही लिया है। क्या होता है ना, यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा चिकना हो गया था, गंदा हो गया था और इस पर मैंने थोड़ा नींबू डाल दिया। क्या होता है, नींबू डालने से जो गंदगी होती है अंदर से निकल आती है। ये मैंने कोरियन की ट्रिक यूज़ की है क्योंकि कोरियन लोग होते हैं वो कुछ ऐसी ट्रिक से काफ़ी अच्छे काम करते हैं। तो ये कोरियन ट्रिक का मैंने यूज़ किया है। कोरियन ट्रिक्स की वजह से मुझे काफ़ी अच्छा मिला। ये कोरियन ट्रिक्स मैंने I think Instagram पर देखे थे और बस आज मैंने फाइनली यूज़ किया, काफ़ी अच्छे से साफ़ भी हो गया है। तो बस मुझसे जितना हुआ उतना अच्छे से साफ़ किया, पर उनकी ट्रिक काफ़ी अच्छी है। तो सो आप भी ज़रूर यूज़ करिएगा। तो बस अच्छे से साफ़ हो गया। अब मुझे झिंक साफ़ करना है क्योंकि झिंक भी बहुत ही ज़्यादा गंदा हो गया है। तो बस अब वो कर देती हूँ और यहाँ पर नीचे अच्छे से पोछा पोछा लगा लेती हूँ। और हाँ, मैं बस इतना ही कहूँगी, आप इस वीडियो को ढेर सारा प्यार करिएगा। बस एक ही बात मैं आपसे बोलना चाहती हूँ और कुछ भी नहीं। तो सो बस यहाँ का अच्छे से साफ़ हो गया है, क्लीन भी हो गया है। तो यहाँ पर जो स्टाइल थी वो भी काफ़ी ज़्यादा चिकनी हो गई थी, तो उसको मैंने साबुन से अच्छे से साफ़ कर दिया। तो आप देख सकते हो मेरी चाय रखा भी काफ़ी अच्छी दिख रही है। ओके डन। तो सो चलिए अब मैं जिंक दिखाती हूँ। देख सकते हो ये कितने मंथ के हो गए इतना गंदा। तो सो चलो वहाँ पर भी मैं बेकिंग सोडा और नमक ही डाल नींबू ही डालूँगी और अच्छे से मैंने क्लीन कर दिया। तो आपको रिज़ल्ट दिख रहा होगा, तो ज़रूर यूज़ करिएगा। तो सो बस अभी मुझे गर्म पानी रखना है, मुझे नहाना धोना भी है। तो बस ये तो क्लीन हो गया। चलिए अब हमारी केयर भी करते हैं, वरना घर की सफाई की वजह से हमारी केयर नहीं करेंगे तो हम भी बस कुछ इसी तरह से हो जाएंगे। तो बस क्लीन करने के बाद मैंने अपने लिए गर्म पानी रख दिया, गैस पर रखती हूँ मैं। अभी गीज़र स्टार्ट नहीं किया क्योंकि उस पर काफ़ी ज़्यादा बिल आता है, तो बस मैं वो अभी नहीं यूज़ कर। और मैं गर्म पानी करती हूँ तो इसमें एक नींबू ऐड कर देती हूँ। उसका रस क्या होता है, उसका रस से हमारी स्किन को काफ़ी अच्छा ग्लो मिलता है और जो गंदगी होती है, इसकी सफाई की होती है घर में, तो हमारे पर काफ़ी ज़्यादा गंदगी लगी होती है तो सारे निकल जाते हैं। अब बेबी को खाने का टाइम भी हो चुका है, तो बस वो काफ़ी ज़्यादा क्रैंकी हो चुका था, तो उसको मुझे खिलाना था। तो बस खिलाने के लिए मम्मी ने यहाँ पर इसके लिए थोड़ा सा आटे का हलवा बनाया था। तो बस मैं आटे का हलवा उसको खिला रही थी और उसको खाना नहीं था, वो काफ़ी ज़्यादा नाटक है। और फिर मैं उसको खिला रही थी तो वो खाना नहीं चाहता और फिर रो रो कर वो खा रहा था। और मैं इसको दिखा रही थी, देख वो दूसरा मेरा बच्चा दिख रहा है उसको मैं खिला लूँगी। बस वैसे ही उसको कर कर खिलाया और फिर उसको सोने का टाइम भी हो गया था तो बस उसको मैंने सुला दिया। और क्या होता है ना, अभी गर्मी है तो मैं इसीलिए सुलाती हूँ, उस पर रखती हूँ क्योंकि वो गर्म जितना रहेगा उतना वो अच्छे आसानी से सो जाए। तो बस यहाँ पर जितनी गंदगी पड़ी थी वो सारे कपड़े को मैंने फोल्ड कर कर रख दिए। तो सो बस आज का वीडियो कुछ इसी तरह से, मेरी मॉर्निंग रूटीन, मेरा मॉर्निंग वर्क, मेरा छोटा सा स्मॉल हाउस मैं कुछ इसी तरह से मेंटेन करती हूँ। तो सो वीडियो पसंद आए please like share and subscribe. मिलते एक नए वीडियो के साथ, तब तक मिलते हैं अपने गुड।